अस्सलाम वालेकुम, welcome to academy. Ji student, आज का जो हमारा टॉपिक है वो SDH से मुतालिक है। इस सिलसिले की पहली वीडियो SDH SONET 1 के नाम से आप लोग ऑलरेडी देख चुके हैं। आज इस सिलसिले की सेकंड वीडियो आपके सामने मौजूद है। सबसे पहले तो आप एक काम करें कि academy-khi.com की वेबसाइट पे जाएं और राइट साइड पे देखें ईमेल नोटिफिकेशन का ऑप्शन मौजूद है। यहाँ पे अपना ईमेल एड्रेस और फर्स्ट नेम लिख के सब्सक्राइब करें तो आपके पास इनबॉक्स में एक ईमेल कंफर्मेशन लिंक आएगा, उसको कंफर्म कर दिएगा। इस तरह आप हमारी ईमेल लिस्ट में शामिल हो जाएंगे और इन फ्यूचर जो भी हम पोस्ट अपलोड करेंगे बाई मेल आप तक पहुंच जाएगी। इसी तरह हमारा फेसबुक का पेज भी मौजूद है, इसको भी लाइक करना नहीं भूलिएगा। जी जनाब, हम टॉपिक की जानिब चलते हैं। आपने लास्ट वीडियो के अंदर PDH से मुतालिक कुछ बेसिक इन्फॉर्मेशन देखी थी और वो चूँकि ज़रूरी थी SDH को समझने के लिए, तो इस वजह से पहले वो मुझे आपको PDH के मुतालिक इन्फॉर्मेशन देनी पड़ी। आज से हमारा असल टॉपिक शुरू होगा। आज के टॉपिक के अंदर हम लोग SDH को देखेंगे कि SDH है क्या, SDH का फ्रेम देखेंगे, उसको क्या कहते हैं, STM कहते हैं, STM-1 कहलाता है वो, और उसकी कैलकुलेशन करेंगे, उसका STM frame के जो मुख्तलिफ लेवल्स हैं उनको ज़रा डिटेल से देखेंगे। उसके बाद हम SDH frame के अंदर जो ओवरलोड्स हैं, वो सॉरी ओवरहेड हैं, उनको ज़रा देखेंगे। पाथ ओवरहेड हो गया, सेक्शन ओवरहेड हो गया, उन पर ज़रा डिटेल डिस्कस करेंगे। उसके बाद हम SDH signal की मैपिंग देखेंगे, फिर हम नेटवर्क एलिमेंट्स पे भी थोड़ा सा डिस्कस करेंगे। देखें, अब से पहले मैंने आपको PCM की वीडियो बनाई के दी, उससे उसके बाद मैंने E1 T1 lines बनाई थी, सही। उसके पहले I think मैंने कम्युनिकेशन सिस्टम से मुतालिक एक वीडियो बनाई थी, फिर मैं PDH की वीडियो बनाई थी। ये चार वीडियोज़ ऐसी थी, ये तमाम के तमाम जो है डिजिटल कम्युनिकेशन से रिलेट करती हैं। और इन चारों वीडियोस के जब मैं बना रहा था तो मैंने आपको एक बात, जब भी ये वीडियो बनाई है मैंने, तो एक बात पे आपको ख़ास तौर पे जोर दिया है कि यार देखो, डिजिटल सिस्टम जो होते हैं ना, उसकी जो डिजिटल सिस्टम में जो बिट की ट्रांसमिशन होती है वो सिस्टम की क्लॉक पल्स पे बहुत ज़्यादा डिपेंड कर रही होती है। अगर ट्रांसमीटर साइड और रिसीवर साइड की क्लॉक सिंक्रोनाइजेशन आउट हो जाएगी तो क्या होगा, आपका डेटा जो है सही तरह से रिसीव नहीं हो पाएगा, या तो करप्ट हो जाएगा या फिर ज़ाया हो जाएगा। इस बात को मैंने ख़ास तौर पर एक्सप्लेन किया था लाइन कोडिंग वाली वीडियो के अंदर। तो SDH, PDH, इसका जो मेन डिफरेंस जो है ना, अगर आपसे कोई पूछे कि यार SDH और PDH में क्या डिफरेंस है, क्यों PDH को ख़त्म करके SDH को लाया गया, तो जनाब पहला डिफरेंस ये है कि SDH जो है प्ली synchronous digital hierarchy था, सही, और जो SD PDH plesiochronous digital hierarchy था। अब जो SDH है ये है synchronous digital hierarchy. Synchronous और प्लीक्रोनस में फ़र्क होता क्या है बेसिकली? Synchronous सिस्टम वो सिस्टम होता है जिसके ऑल एलिमेंट, ऑल सिस्टम जो हैं एक सेंट्रल क्लॉक के साथ सिंक्रोनाइज्ड होते हैं।
जबकि प्लेजियोक्रोनस सिस्टम वो सिस्टम होता है जिसमें तमाम सिस्टम्स की क्लॉक डिफरेंट होती हैं और तमाम क्लॉक्स आपस में उनकी फ्रीक्वेंसी सेम होती है। अब आप बोलोगे यार फ्रीक्वेंसी इसमें भी सेम है उसमें भी सेम है, फ़र्क बेसिकली कहाँ पे आया? या देखो फ़र्क बेसिकली यहाँ पे आया कि मिसाल के तौर पे आपके हाथ में भी एक घड़ी है, आपके दोस्त के हाथ में भी एक घड़ी है, दोनों एनालॉग घड़ी हैं, यानी कांटे वाली घड़ी हैं, सही है। आप उसके ऊपर टाइम सेट करते हो, दोनों बिल्कुल एग्जैक्ट सेम टाइम रखते हो, सही। आप उस टाइम को एक महीने के बाद देखोगे घड़ियों का टाइम बिल्कुल सेम रहेगा, लेकिन हो सकता है कि आप एक साल के बाद या दो साल के बाद अगर घड़ियाँ मुसलसल चलती रहें उसी तरीके से, तो जब आप उनके टाइम को देखोगे ना तो आपको लगेगा कि हाँ यार आपकी दोनों घड़ियों के अंदर एक दो मिनट का डिफरेंस आ चुका है। क्यों? क्योंकि क्लॉक को कितना भी, जो घड़ियाँ हैं उनको आप कितना भी एक दूसरे सिंक्रोनाइज कर लो, लेकिन थोड़ा बहुत सा डिफरेंस रहता है, थोड़ा बहुत मार्जिन, वो जिसे कहते हैं कि अपना एक प्रिसीजन डिफरेंस रहता है दोनों के दरमियान में, सही। जबकि सिंक्रोनस सिस्टम वो होता है जिसमें तमाम के तमाम डिवाइसेस जो हैं एक सेंट्रल क्लॉक से सिंक्रोनाइज होती हैं, उसके अंदर ये बात नहीं होती। उसके अंदर क्या होता है, तमाम के तमाम सिस्टम जो सेंट्रल क्लॉक से डेटा ले रहे होते हैं तो वो तमाम के तमाम एक जैसे रहते हैं। लेकिन प्लेजियोक्रोनस के अंदर सबकी क्लॉक अलग अलग होती है, लेकिन फ्रीक्वेंसी सेम होती है, लेकिन चूंकि क्लॉक अलहदा अलहदा है इस वजह से उसके अंदर थोड़ा सा वेरिएशन आ जाती है, तो वो प्लेजियोक्रोनस सिस्टम कहलाते हैं। जो पहले हुआ करते थे वो नियर टू सिंक्रोनस होते हैं, लेकिन सिंक्रोनस नहीं होते वो। अब जो है वो सिंक्रोनस सिस्टम में सिंक्रोनाइज है, वो सेंट्रल मास्टर क्लॉक होती है, उसके साथ तमाम स्टेजेस सिंक्रोनाइज होती हैं। तो इस तरह क्या होता है, तमाम स्टेजेस जो हैं सेम फ्रीक्वेंसी पे काम कर रही होती हैं। तो ये सिंक्रोनस और प्लेजियोक्रोनस सिस्टम का मेन डिफरेंस था, जो कि PDH और SDH के दरमियान में एक डिफरेंस है बड़ा। एसिंक्रोनस वो सिस्टम होता है जिनकी क्लॉक इंडिपेंडेंट होती है, सिंक्रोनाइज होती है, इसको तो छोड़ दो आप। तो सिंक्रोनस और प्लेजियोक्रोनस में डिफरेंस यहाँ पे बताना दोबारा मकसद इस वजह से है कि आपके जहन में ये एक कॉन्सेप्ट बैठ गया अच्छी तरीके से। चलें जनाब हम टॉपिक की जानिब चलते हैं। SDH क्या है? SDH है synchronous digital hierarchy. Synchronous का लफ्ज़ मैंने आपको थोड़ा बता दिया है। अच्छा, यूरोपियन यूनियन और जापानीज़ का स्टैंडर्ड है, ITUT ने इसको डिफाइन किया था। चलें जनाब हम आता है हमारा मेन टॉपिक। देखें, जब हमने PCM की वीडियो देखी थी उसमें हमने देखा था कि एक फ्रेम आप बनाते हो फिर आप डेटा ट्रांसमिट करते हो। जब हमने ईथरनेट की वीडियो देखी उसमें हमने देखा था हम आप एक फ्रेम बनाते हो ईथरनेट का, फिर आप डेटा ट्रांसमिट करते हो। आईपी के अंदर भी यही था, सही है। अब SDH के अंदर भी आप क्या है, SDH का जो सिस्टम है इसमें भी एक फ्रेम बनाया जाता है। अच्छा, ये सारे फ्रेम क्यों बनाए जाते हैं? तो जितने भी हमने पहले फ्रेम देखे, ईथरनेट का फ्रेम देखा, आईपी का फ्रेम देखा, पीसीएम का फ्रेम देखा, हर फ्रेम के अंदर कुछ ना कुछ साथ में दो चीज़ें होती हैं। एक होता है उस फ्रेम के अंदर इंफॉर्मेशन क्या है, दूसरा होता है उस फ्रेम को कंट्रोल की इंफॉर्मेशन भी उसमें साथ में शामिल होती है। जो मेन इंफॉर्मेशन होती है ना उसे हम कहते हैं पेलोड।
जो कि आपकी मेन इंफॉर्मेशन होती है। और जो इसके अलावा जो कंट्रोलिंग इन्फॉर्मेशन उस फ्रेम के साथ अटैच होती है वो भी फ्रेम का हिस्सा होती है, लेकिन वो इन्फॉर्मेशन का हिस्सा नहीं होती, वो उस फ्रेम को कंट्रोल करने के लिए, मॉनिटर करने के लिए उसके साथ में अटैच होती है, उसे हम कहते हैं ओवरहेड। यानी फ्रेम बेसिकली दो हिस्सों में डिवाइड होता है, कोई भी फ्रेम हो, एक होता है पेलोड, एक होता है ओवरहेड। पेलोड क्या होता है, जो कि ओरिजिनल इन्फॉर्मेशन को कंट्रोल कंटेन कर रहा होता है, जबकि ओवरहेड क्या होता है, वो इन्फॉर्मेशन को कंटेन नहीं करता, इन्फॉर्मेशन नहीं रखता अपने अंदर, बल्कि वो उस इन्फॉर्मेशन को कंट्रोल कर रहा होता है। अगर रास्ते में कहीं इन्फॉर्मेशन करप्ट हो जाती है तो वो पीछे बताता है कि हाँ भाई इन्फॉर्मेशन ख़राब हो गई है, दोबारा उसको सेंड करो। इन्फॉर्मेशन में कोई एरर आता है तो उसको रिमूव, उसको रेक्टिफाई करने के लिए वो काम आता है। सही, इन्फॉर्मेशन को कहाँ से कहाँ पहुँचना है, उसका डेस्टिनेशन क्या है, उसका क्या नाम अपना, कहाँ से उसका एंड स्टेशन कहाँ से स्टार्ट हुई, कहाँ पे ख़त्म होगी, ये तमाम की तमाम इन्फॉर्मेशन जो है आपके ओवरहेड में होती हैं। तो इसी तरह SDH का भी एक फ्रेम का स्ट्रक्चर होता है। SDH के फ्रेम को हम कहते हैं STM, synchronous transport module. अब लेवल वन है इसके अंदर, यानी इसका बेसिक फ्रेम जो होता है वो STM-1 कहलाता है। उसके बाद STM-4 आता है, STM-16 आता है, STM-32 आता है, सॉरी STM-64 आता है। तो ये इसके बाद आगे मज़ीद लेवल आते हैं। अच्छा, जो अभी हम बात करेंगे STM-1 frame की। STM-1 synchronous transport module level one, ये ITUT की रिकमेंडेशन है G.707। अब ये रिकमेंडेशन क्या होती है, 707 क्या है, इसकी मैंने आपको स्टार्टिंग में एक वीडियो में बताया था कि आप सिर्फ इसको इस तरह समझ लो, एक फ़ाइल होती है, ITUT organisation है, इन्होंने एक फ़ाइल बनाई, एक पेपर वर्क काम किया उन्होंने, उसका नाम दिया 707। उसके अंदर ये तमाम बातें लिख दी कि अगर कोई SDH system बनाएगा और उसमें STM frame बनाएगा तो उसकी क्या क्या करेक्टरिस्टिक्स होंगी, और उन करेक्टरिस्टिक्स को हम लोग देखते हैं। तो उन्होंने वो लिख के रख दिया है ताकि अब कोई भी STM-1 का फ्रेम बनाए ना तो इन्हीं करेक्टरिस्टिक्स को फॉलो करेगा। इससे फ़ायदा क्या होगा, जो मुख्तलिफ लोग बनाएंगे फ्रेम तो वो आपस में एक दूसरे के साथ कम्युनिकेट आराम से कर सकेंगे। इसे हम कहते हैं वेंडर इंडिपेंडेंट। इससे ये नहीं होगा कि यार अगर आपने एस टी सीमेंस वालों का सिस्टम लगाया हुआ है तो आपको अदर एंड पे सीमेंस का लगाना पड़ेगा, आपने हवावे का लगाया तो अदर एंड पे हवावे का लगाना पड़ जाएगा, या अल्काटेल का लगाया तो अदर एंड पे अल्काटेल का लगाना पड़ेगा। ये मल्टी वेंड मल्टी वेंडर के जो है ना आपस में कम्युनिकेशन करवाने के लिए आपको स्टैंडर्ड बनाए जाते हैं ताकि आप किसी एक वेंडर पे डिपेंडेंट ना रहो। भाई इस सिस्टम, इस फ्रेम की कुछ करेक्टरिस्टिक्स हैं। देखें इस फ्रेम के अंदर बेसिकली क्या होता है, एक एरिया कहलाता है कंटेनर का एरिया, सही। इसके अंदर सारा आपका पेलोड होता है, इंफॉर्मेशन सारी आपकी इस येलो कलर के अंदर होती है, सही। उसके बाद ये एरिया है ग्रीन कलर में, रेड कलर में, ब्लू कलर में, ये सारे इसके ओवरहेड हैं। ओवरहेड क्या करते हैं, ये इस येलो कलर वाले इंफॉर्मेशन वाले एरिया को कंट्रोल करते हैं। पहले हम बात करेंगे, अभी हम आगे जाके डिस्कस करेंगे इस पेलोड वाले एरिया को, फिर थोड़ी देर बाद हम डिस्कस करेंगे इस ओवरहेड वाले एरिया को, सही। तो अभी इस फ्रेम की कुछ करेक्टरिस्टिक्स हैं। क्या करेक्टरिस्टिक्स हैं आप देख के दे, देख सकते हो। फ्रेम यहाँ से स्टार्ट हो रहा है, यहाँ तक पूरा ख़त्म हो रहा है। तो टू सॉरी यहाँ से स्टार्ट हो रहा है, यहाँ के ख़त्म हो रहा है, 270 लिखा हुआ है। इसका मतलब ये है कि इस फ्रेम के अंदर 270 कॉलम्स हैं, यानी लंबी लंबी लाइन। कॉलम क्या होती हैं? वर्टिकल लाइंस होती हैं, लंबी लाइन, सही है। और 1 से लेकर 9 तक ये रोज़ हैं, यानी हॉरिजेंटल लाइंस हैं, यानी 9 हॉरिजेंटल लाइंस हैं और 1 और 270 जो है वर्टिकल लाइंस हैं। अच्छा, अब वर्टिकल लाइंस के अंदर 1 से लेकर 9 तक जो है ना ये एरिया, यानी 1 से लेकर 9 तक ये 9 कॉलम जो हैं ये सेक्शन ओवरहेड कहलाते हैं ये। और 10 कॉलम नंबर 10 जो है ये पाथ ओवरहेड कहलाता है। उसके बाद कॉलम नंबर नंबर 11 से लेकर 270 तक, तो ये क्या कहलाते हैं? ये ये कंटेनर या पेलोड का एरिया कहलाता है। इस पूरे फ्रेम का जो टाइम होता है वो होता है 125 माइक्रो सेकेंड, यानी एक फ्रेम जो है 125 माइक्रो सेकेंड लेता है निकलने में। और बस फिलहाल यहाँ तक इतनी सी बात आपको ध्यान में रहनी चाहिए। अब आ जाओ इस फ्रेम के ऊपर थोड़ा डिटेल के साथ। वो जो I T I T U T recommendation, उसमें क्या क्या बातें लिखी हैं आप ये समझ लो। भाई देखो, ये आप फ्रेम बनाओगे तो ये 270 कॉलम होंगे, इसमें 9 रोज़ होंगी, सही। इस फ्रेम की ट्रांसमिशन रो बाई रो होगी, यानी पहले देखो 9 रोज़ है ना इसमें, पहले ये वाली रो ट्रांसमिट करेगी, ये वाली रो निकलेगी पहले, उसके बाद ये वाली रो ट्रांसमिट होगी, उसके बाद ये वाली रो ट्रांसमिट होगी। इस तरह 9 की 9 रोज़ ट्रांसमिट होंगी और सारी ये 9 रोज़ ट्रांसमिट होने में कितना टाइम लेंगी? 125 माइक्रो सेकेंड। ये 125 माइक्रो सेकेंड एक रो का टाइम नहीं है, ये ये 9 रोज़ का टाइम है, यानी पूरी फ्रेम का टाइम है ट्रांसमिट का कितना? 125 माइक्रो सेकेंड। यहाँ तक बात क्लियर है। अच्छा, अगली बात ये कि ये जो हर, ये देख रहे हो ये डब्बे, ये एक बाइट कहलाता है। इसको हम क्या कहते हैं? 1 बाइट। हर बाइट जो है कितने डेटा रेट को रिप्रेजेंट करती होती है? 64 kbps को रिप्रेजेंट कर रही है। किस तरह, अभी मैं आपको बताता हूँ। देखो इस फ्रेम के अंदर मैंने कहा ये एक डब्बा है ना, ये एक बाइट कहलाता है। अभी बाइट को छोड़ भूल जाओ, आप ये समझ लो ये बहुत बड़ा डब्बा है ये, सही है। यहाँ से स्टार्ट होता है, यहाँ तक आके ख़त्म होता है। अब इस फ्रेम का कॉन्सेप्ट को सुकून के साथ पहले दिमाग में बिठाओ उसको, ये समझ में आ गया तो समझ लो कि आपको SDH का आधा काम समझ में आ गया। अच्छा, अब आपने जो है ना इस पूरे पूरे फ्रेम को समझ लो एक बड़ा डब्बा है ये, इस डब्बे के अंदर जो है ना ये छोटे छोटे डब्बे मौजूद हैं, 1 2 3 4 5 6। अब टोटल कितने डब्बे हैं भाई? आप ये देखो कि यहाँ से लेके यहाँ तक 270 कॉलम है और यहाँ से लेके यहाँ तक 9 रोज़ हैं। अगर आपने 270 मल्टीप्लाई बाय 9 करोगे ना तो इन डब्बों की तादाद पता चल जाएगी आपको, सही है। तो देखो मैंने यहाँ पे क्या टोटल बाइट कितनी है, 270 multiply by 9 is equal to 2430, यानी इस पूरे बड़े डब्बे के अंदर छोटे डब्बे कितने हैं? 2430।
सही, यहाँ तक बात क्लियर है। अब तीसरी बात की तरफ आओ। तीसरी बात यह है कि हर डब्बे के अंदर, हर डब्बे को हम क्या कहते हैं, एक बाइट कहते हैं। तो आपको पता है कि एक बाइट बराबर होती है कितने बिट्स के, ज़ीरो एट बिट्स के बराबर होती है। तो भाई तो पूरे फ्रेम के अंदर कितनी बिट्स हो गई, पूरे फ्रेम कितनी बिट्स को ले जाने के काबिल है। तो भाई आपको पता है कि इस फ्रेम के अंदर कितनी बाइट्स थी, 2430 बाइट थी। आपने 2430 को मल्टीप्लाई बाई 8 कर दिया, क्योंकि 8 बिट होती है ना एक बाइट के अंदर, तो 2430 मल्टीप्लाई 8 करोगे आप 19440 बिट्स इस पूरे फ्रेम, ये पूरा फ्रेम जो है 19440 बिट्स को कंटेन करता है। सही है। अभी इसके अंदर हमने ये पेलोड वाला एरिया और ओवरहेड वाले दोनों को हम एक साथ काउंट करके हम अभी कैलकुलेशन कर रहे हैं इसकी। सही है। अभी आप भूल जाओ कि ये पेलोड अलहदा है, ओवरहेड अलहदा है। आप अभी हम पूरे फ्रेम की कैलकुलेशन करना आपको सिखा रहे हैं। तो जनाब इस पूरे फ्रेम के अंदर 19440 बिट्स मौजूद हैं। अब आपको पता है कि डेटा रेट किस तरह निकाला जाता है। डेटा रेट इस तरह निकाला जाता है कि एक सेकंड के अंदर कितनी बिट्स ट्रांसमिट हुई, वो क्या होता है, डेटा रेट होता है। तो मैंने आपसे कहा कि इस फ्रेम का टाइम पीरियड क्या है, 125 माइक्रो सेकेंड। तो भाई एक सेकंड में कितने फ्रेम ट्रांसमिट होते हैं, एक सेकंड में होते हैं, इस फ्रेम की फ्रीक्वेंसी है 8000, यानी एक सेकंड में 8000 फ्रेम ट्रांसमिट होते हैं। तो जब भी एक फ्रेम का टाइम पीरियड कितना हो गया, 1 divide by eight thousand equal to 125 micro second. तो इस फ्रेम की फ्रीक्वेंसी है वन, इस फ्रेम, उस पूरे फ्रेम की फ्रीक्वेंसी कितनी है, 8000 फ्रेम पर सेकेंड है। फ्रेम की फ्रीक्वेंसी 8000 फ्रेम पर सेकेंड है और फ्रेम के अंदर बिट्स कितनी होती हैं, 19440 बिट्स हैं। तो अगर आप बिट्स को मल्टीप्लाई कर दोगे 8000 के साथ तो इस पूरे फ्रेम का डेटा रेट आ जाएगा। तो वो मैंने यहाँ पे क्या डेटा रेट ऑफ फ्रेम देखो 19440 बिट्स थी मेरे पास, 8000 इस पूरे फ्रेम की फ्रीक्वेंसी है। तो देखो डेटा रेट क्या होता है कि एक सेकंड के अंदर कितनी बिट्स ट्रांसमिट हुई, तो एक सेकंड के अंदर जितने फ्रेम ट्रांसमिट हुए उनको आपने मल्टीप्लाई कर दिया उनकी बिट्स के साथ, तो हो गया 155 मेगा बिट्स पर सेकंड। यानी इस पूरे, ये पूरा फ्रेम जो है जो कि 19440 बिट्स को कंटेन करता है, ये एक सेकंड के अंदर 155 मेगा बिट्स पर सेकंड का डेटा ले जाने की कैपेसिटी रखता है। यहाँ तक बात आ गई आपके। अच्छा, तो भाई ये जो छोटा सा चैनल है ये वाला, इसकी कैपेसिटी कितनी है? इसकी कैपेसिटी भी आप आराम से निकाल सकते हो। आपको पता है कि इस चैनल के अंदर जो है कितनी बिट्स होती हैं, 8 बिट होती हैं, सही है। तो इस पूरे फ्रेम की फ्रीक्वेंसी कितनी थी? इस पूरे फ्रेम की फ्रीक्वेंसी 8000 थी ना, एक सेकंड में 8000। तो मेरे भाई इस छोटे डब्बे की भी कितनी होगी, 8000 होगी। तो 8000 मल्टीप्लाई बाई 8 कितना हो गया, 64 किलो बिट्स। तो मैंने यहाँ पे निकाला data rate of 1 byte is equal to 64 kilo bits per second. तो इस स्लाइड के अंदर आपने जो बातें जहन में रखनी है वो ये है कि STM-1 का जो फ्रेम होता है, STM-1 SDH का बेसिक फ्रेम है, सही। इसके अंदर 270 कॉलम होते हैं, 9 रोज़ होती हैं। रोज़ रो वन से लेके सॉरी रो वन से लेके रो टेन तक सारे इसके ओवरहेड होते हैं, सॉरी कॉलम वन से लेके कॉलम टेन तक सारे ओवरहेड होते हैं। उसके बाद कॉलम इलेवन से लेके कॉलम टू सेवेंटी तक सारा इसका अंदर पेलोड होता है, सही। इस पूरे फ्रेम के अंदर कितनी बाइट्स होती हैं या छोटे छोटे कितने डब्बे होते हैं, वो होते हैं 2430 और हर एक डब्बे का डेटा रेट होता है 64 किलो बिट्स पर सेकेंड। पूरे फ्रेम का डेटा रेट होता है 155 मेगाबिट्स पर सेकेंड। एक इस पूरे फ्रेम का टाइम पीरियड कितना होता है 125 माइक्रो सेकेंड। और इस पूरे फ्रेम की फ्रीक्वेंसी कितनी होती है 8000, यानी एक सेकेंड के अंदर 8000 फ्रेम गुजर सकते हैं। उम्मीद है यहाँ तक बातें समझ में आ गई होंगी, बशर्ते कि आपको फ्रीक्वेंसी का कॉन्सेप्ट और टाइम पीरियड का कॉन्सेप्ट इसका पता हो, बिट्स और बाइट्स का पता हो। यानी ये वीडियो अगर आप टेलीकॉम के स्टूडेंट्स और डायरेक्ट देखने बैठ गए तो आपको बिल्कुल भी पल्ले नहीं पड़ेगी, लेकिन अगर आपका बेसिक कॉन्सेप्ट है इस जो अगर आप मेरी वेबसाइट पे ये वीडियो देख रहे हैं तो इस वीडियो से पहले मैंने कुछ प्री रिक्विजिट लिख दिए हैं इसके अंदर ना, और वहाँ पे वो उन वीडियोस के लिंक भी दे दिए हैं। अगर आपको ये वीडियो समझनी है पहले उन प्री रिक्विजिट को समझो, बाद में आके इस वीडियो को देखना। चलें जनाब हम थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं। अच्छा, मैंने आपसे बात कही कि इस फ्रेम की प्रॉपर्टी सॉरी इस फ्रेम की प्रॉपर्टी ये है, जब ये फ्रेम ट्रांसमिट होता है तो यहाँ से यहाँ तक पहले एक रो ट्रांसमिट होती है, फिर दूसरी रो, फिर तीसरी रो, फिर चौथी रो, इस तरह नाइन रोज़ ट्रांसमिट होकर इस तरह एक फ्रेम जो है 125 माइक्रो सेकेंड में ट्रांसमिट होता है, सही। तो अगर ओवरऑल ट्रांसमिशन देखा जाए तो देखो यहाँ से यहाँ तक एक फ्रेम ट्रांसमिट हुआ, इसके अंदर पूरी नाइन रोज़ शामिल हैं। पहले रो नंबर वन, फिर row number two, row number three, four, five, six, seven, eight, nine, सही। इस तरह नाइन रोज़ ट्रांसमिट हुई हैं 125 माइक्रो सेकेंड के अंदर। इस तरह पूरी एक सीरीज़ ऑफ फ्रेम ट्रांसमिट होती है, 8000 फ्रेम निकलते हैं एक सेकंड के अंदर, सही। अब इस फ्रेम को थोड़ा तोड़ के हम लोग देखेंगे और इसकी थोड़ी सी डिटेल में डिस्कशन करेंगे। अब इस फ्रेम को इन्होंने यहाँ पे थोड़ा तोड़ा है, देखो इन्होंने इस एरिया को अलग तोड़ दिया, ये देख लो, ये इस एरिया को, हालांकि मैंने आपसे कहा था यहाँ से लेके यहाँ तक ये पेलोड होता है और यहाँ से लेके यहाँ तक ये ओवरहेड होता है, सही है। इन्होंने थोड़ा सा अलग अलग तोड़ा है, इन्होंने इस तरह क्यों तोड़ा ये मैं अभी आगे आपको वन बाय वन बताता हूँ। चलिए जनाब, पहले तो मैंने आपसे कहा था हम पहले पेलोड के एरिया पे बात करेंगे, जो येलो कलर का हिस्सा था, इस हिस्से पे हम पहले बात करेंगे, सही है ना। ये हिस्सा कैसे बना है, ये हिस्सा बनाने के लिए मैं आपको छोटी सी कहानी सुनाऊंगा ताकि आपके जहन में कॉन्सेप्ट बैठ जाए, फिर आप इसको समझो। देखो, टीसीएस या कोरियर कंपनी, कोई भी एक कोरियर कोरियर कंपनी है, सही है। आप किसी एरिया में रहते हो, मैं कराची के अंदर, कराची में रहता हूँ, कराची का एरिया मलीर, वहाँ पे मैं मेरी रिहाइश है, सही है। और इस एरिया के अंदर दो तीन लोग और भी हैं, कई हज़ारों लोग हैं, लेकिन दो तीन लोग ऐसे हैं जिन्होंने आज रात को टीसीएस करना है लाहौर में। इन तीन बंदों ने लाहौर के अंदर किसी डेस्टिनेशन पे कोरियर करना है, सही है। अब हम तीन चार बंदे जिन्होंने करना है, हमें नहीं पता कि भाई कौन किस किस ने करना है, बस हम तीनों चारों जो है ना, जो जो अपना लेट सपोज मुझे किसी को गिफ्ट भेजना है, उस बंदे ने लाहौर में किसी यूनिवर्सिटी में कोई डॉक्यूमेंट भेजना है, किसी तीसरे बंदे ने लाहौर में किसी कंपनी में कोई डॉक्यूमेंट भेजने है। हम तीनों गए दुकान पे, जाके छोटा छोटा डब्बा ख़रीद के लेकर आ गए कि यार मैंने जो गिफ्ट रखना है मैं अपना इसमें रख के भेजूँगा। एक साहब जिन्होंने डॉक्यूमेंट भेजने थे वो गए, वो जाके एक लिफाफा लेकर आ गए, उन्होंने लिफाफे में रखना था। एक साहब गए, उन्होंने कोई डिनर सेट भेजना था, वो थोड़ा बड़ा डब्बा लेकर आ गए, वो उन्होंने वो भेजना था। देखो हमारे मुख्तलिफ साइज़ के डब्बे जब हम क्या करेंगे, हम तीनों मिल के जो है मलीर में जो इनका ऑफिस होगा ना वहाँ पे जाएंगे, हम तीनों चारों जो हैं वहाँ पे जाके बोलेंगे हाँ भाई हमने ये सारी चीज़ें लाहौर भेजनी है, मैं अपने डब्बा दूंगा, वो अपना, वो अपना अपना। टीसीएस वाला क्या करेगा, इन सारे डब्बों को एक स्टैंडर्ड साइज़ के डब्बे में डाल देगा, सही है। और अगर उस स्टैंडर्ड साइज़ के डब्बे के अंदर जगह थोड़ी बहुत खाली हुई तो वो वहाँ पे क्या करेगा, देखेगा हाँ भाई और डब्बे आ सकते नहीं आ सकते, और डब्बे डालेगा। अगर नहीं आ सकते वो क्या करेगा, उसमें फॉर्म वगैरह लगा के उस डब्बे को पैक कर देगा, क्योंकि उसकी उसकी कंपनी ने कहा है कि भाई अगर तुम मलीर ऑफिस से तुम मेन हेड ऑफिस में डब्बा भेज रहे हो ना, वो तुमने इस साइज़ का इतना बड़ा डब्बा भेजना है, उसके अंदर लोगों के डब्बे हों, हमें उससे सरोकार नहीं उसमें कितने डब्बे हों, लेकिन तुमने उस डब्बे को फुल करके भेजना है, और अगर थोड़ी बहुत जगह बच जाती फोम वोम लगा देना ताकि वो डब्बा अंदर से सामान हिले नहीं, सही है। वो एक स्टैंडर्ड साइज़ का डब्बा उनके हेड ऑफिस चला गया। अब हेड ऑफिस को ये नहीं पता कि इसके अंदर जो डब्बे हैं ना उसके अंदर क्या क्या इन्फॉर्मेशन है, क्योंकि हेड ऑफिस की एक रिक्वायरमेंट थी कि भाई मलीर ऑफिस से बस इतना बड़ा डब्बा हमारे पास आएगा, सही है। इसी तरह लांडी ऑफिस से भी उनका उसी स्टैंडर्ड का एक डब्बा आ गया, डिफेंस ऑफिस से भी उस स्टैंडर्ड का डब्बा आ गया, सही। अब जो उनका जो हेड ऑफिस है ना वो क्या करेगा, एक बड़ा डब्बा लेगा, उसमें ये सारे डब्बे एडजस्ट करेगा। वो जब ये सारे डब्बे उसमें एडजस्ट करेंगे, बहुत ज़ाहिर सा तो वो बहुत बड़ा डब्बा होगा जिसमें ये सारे डब्बे आ जाएंगे, बहुत बड़ा कंटेनर होगा वो, उसमें जब ये सारे छोटे छोटे कंटेनर आ जाएंगे, जब वो ये सारे कंटेनर उस बड़े कंटेनर में जाएंगे तो उसमें अगर जो थोड़ी बहुत जगह बची होगी ना मूवमेंट की, वो क्या करेंगे वहाँ पे थोड़ी पैकिंग लगा देंगे, इस तरह बड़ा एक फिक्स बड़ा कंटेनर रेडी हो जाएगा, सही है। अब ये बड़ा कंटेनर उठ के जो है एयरपोर्ट पे चला गया। अब ये एक कोरियर कंपनी का एक कंटेनर वहाँ पहुँचा। इसी तरह क्या हुआ, एक दूसरी कोरियर कंपनी थी, उन्होंने मुख्तलिफ ऑफिस से अपना एक बड़ा कंटेनर बना के भेजा। इस तरह दो तीन कंटेनर जो है जहाज़ के पास जमा हो गए। अब जहाज़ वाले क्या बोलेंगे, जहाज़ वाले बोलेंगे हमें नहीं पता कि तुम लोगों ने कंटेनर में क्या क्या लाया है। अभी हम वो क्या नाम है अपना सिक्योरिटी रिस्क वगैरह की बात नहीं कर रहे कि भाई कंटेनर में क्या छुपा के भेज रहे हो, वो बातें नहीं कर रहे, मैं समझाने की बातें कर रहा हूँ। तो जहाज़ वाले बोलेंगे भाई कि क्या नाम है, तुम लोग कंटेनर में क्या क्या लाए उससे हमें कोई सरोकार नहीं है, आपको हमने तीन स्टैंडर्ड साइज, हमने आपसे कहा था स्टैंडर्ड साइज कंटेनर भेजना है, आपने हमें भेजा। इससे मुख्तलिफ कंपनीज ने कंटेनर वहाँ भेजे। वो क्या करेंगे, उन तीनों चारों कंटेनर को उठा के एक बड़े कंटेनर में रख के अपने जहाज़ पे शिप करवा के सीधा लाहौर भेज देंगे। जब वो लाहौर ऑफिस, लाहौर वाले एयरपोर्ट पर उतरेगा तो वहाँ पे एयरपोर्ट वाले देखेंगे हाँ भाई ये कंटेनर फला कंपनी का, ये कंटेनर फला कंपनी का, ये कंटेनर फला कंपनी का, वो अपने अपने कंटेनर उनको दे देंगे। जब उस कंपनी कंटेनर अपनी अपनी कंपनी जाएंगे तो वो कंपनी उनको खोलेंगी, फिर बोलेंगे हाँ भाई, मज़ीद खोलने के बाद देखेंगी हाँ भाई ये डब्बा मलीर ऑफिस से आया, ये फ़लाँ जगह से आया था, ये फ़लाँ जगह से आया था, इसने यहाँ जाना है, इसने यहाँ जाना है, इसने यहाँ जाना है। फिर मज़ीद वो फर्दर खुलेगा, फिर ये फ़लाँ बंदे को जाना है, फ़लाँ बंदे को जाना है, फ़लाँ बंदे को जाना है। सही है, ये कहानी आपको समझ में आ गई। सेम यही कहानी SDH के अंदर इंप्लीमेंट हो रही है। अब वो मैं आपको समझाता हूँ वो किस तरीके से। SDH के अंदर जो है कॉन्सेप्ट कंटेनर का ही है। ये कहलाते हैं मुख्तलिफ लेवल के कंटेनर होते हैं। मिसाल के तौर पे एक बड़ा कंटेनर भी इनके पास मौजूद है जो कि 139 मेगाबिट्स के डेटा को ले सकता है, और उससे छोटा कंटेनर मौजूद है जो कि 44 मेगाबिट्स या 34 मेगाबिट्स के डेटा को ले सकता है। उससे छोटा कंटेनर है जो कि 6 मेगाबिट्स के डेटा को ले सकता है। उससे छोटा कंटेनर है जो 2 मेगाबिट्स के डेटा को ले सकता है। उससे छोटा कंटेनर जो कि 1.5 मेगाबिट्स के डेटा को ले सकता है। ये मुख्तलिफ कंटेनर क्यों रखे गए हैं? वो इस वजह से रखे गए हैं क्योंकि डेटा साइज़ वेरी कर सकता है। मिसाल के तौर पे मैंने एक छोटा सा पैकेट भेजना था तो मैं मलीर ऑफिस में आके दे दिया, लेकिन मैंने बोलूँ कि यार मैंने अपने पूरा घर यहाँ से उठा के लाहौर में शिफ्ट करना है, सारा सामान भेजना है, तो मलीर ऑफिस वाला बोलेगा भाई आप मेरे हेड ऑफिस में बात करो क्योंकि इतना बल्क क्वान्टिटी में सामान हम लोग नहीं उठाते। तो हेड ऑफिस वाले क्या बोलेंगे कि यार हम एक बड़ा कंटेनर डायरेक्ट हेड ऑफिस से भेज रहे हैं तो सारा सामान उसमें डालो, हम उसको डायरेक्ट पहुँचा देते हैं। तो वो कहानी यहाँ पर होगी। अगर बड़ा डेटा आता है ना तो डायरेक्ट बड़े कंटेनर में शामिल होके वो वो डायरेक्ट कंटेनर मिलकर सीधा जाके STM-1 का फ्रेम निकालते हैं और बना के निकाल देते हैं। जबकि ये छोटे कंटेनर जो होते हैं वो छोटा छोटा डेटा लेने के लिए होते हैं। अब देखो मिसाल के तौर पे ये छोटा कंटेनर है, इस ये ले सकता है 1.5 मेगाबिट्स पर सेकंड का डेटा, सही है ना, इसने ले लिया। ये लेने के बाद हर कंटेनर के साथ साथ SDH की जो प्रॉपर्टी है, SDH के अंदर जो खूबसूरती है या जो इसके अंदर जो इसकी एक ख़ास जिसे कहते हैं कि इसकी प्रॉपर्टी कह लें, वो ये है कि इसके अंदर ओवरहेड बहुत ज़्यादा इस्तेमाल होते हैं। ओवरहेड हर लेवल पे लगते हैं। ओवरहेड करते क्या हैं? ओवरहेड ये करते हैं कि भाई आपने जो स्टार्टिंग से जो कंटेनर लिया है ना उसके साथ ही पहला ओवरहेड लग जाएगा। ये कलर ये देख लो, ये हर कंटेनर के साथ लगेगा। इसे हम कहते हैं पाथ ओवरहेड, सही है। पाथ ओवरहेड यहाँ पे लग गया। जब पाथ ओवरहेड एक कंटेनर के साथ लग जाता है उसे ये बन जाता है Virtual container, इसको हम कहते हैं VC। ये बन गया। अब पाथ ओवरहेड क्या करता है? पाथ ओवरहेड ये करता है कि भाई जो कंटेनर आया था उसके अंदर अलार्म की इंफॉर्मेशन और उसको कंट्रोल की इंफॉर्मेशन उसमें शामिल होती है, सही। अब ये छोटे वाले कंटेनर था, सबसे छोटा वाला कंटेनर, इसके साथ भी पाथ ओवरहेड लग गया। अब जब ये आगे जाएगा ना तो इसमें लगेगा पॉइंटर। पॉइंटर हर कंटेनर के साथ लगता है, हर कंटेनर का पॉइंटर लगता जाएगा, वो ट्रिब्यूटरी यूनिट भी बनता जाएगा। यानी पहला ओवरहेड लगा पाथ ओवरहेड का, तो ये Virtual container बन गया। उसका दूसरा ओवरहेड इसके हर कंटेनर के साथ लग गया, वो क्या बन गया, ट्रिब्यूटरी यूनिट बन गया। अब पॉइंटर क्या करता है, पाथ ओवरहेड क्या करता है, ये थोड़ी देर बाद आगे बताऊंगा। अब आप समझ लो कि पैकेट बंद किस तरीके से है। यानी अब ओवरहेड लगते जा रहे हैं। अब ओवरहेड लगते हुए ये ट्रिब्यूटरी यूनिट बन गया क्योंकि उसके अंदर पॉइंटर भी लग गया। अब देखो जो छोटा वाला कंटेनर था ना, उस जैसे चार कंटेनर मिले तो इन्होंने टग ग्रुप बना दिया, सही। या उससे जो बड़ा कंटेनर था उस जैसे तीन कंटेनर मिले तो उन वो टग ग्रुप बना दिया, या उससे जैसा एक बड़ा कंटेनर था वो एक ही मिलकर उसने टग ग्रुप बना दिया। ये एक स्टैंडर्ड लेवल डिफाइंड है, हर इलाके वाले को पता है कि भाई ये मलीर का कोई ऑफिस है कि भाई अगर छोटे छोटे आए तो तुमने इस साइज़ में डालना है, उससे बड़े आ जाए तो तुमने इस साइज़ में डालना है, उससे बड़े आ जाए तो इस साइज़ में डालना है। और अगर कोई डायरेक्ट ही तुम्हारे स्टैंडर्ड साइज़ के करीब डेटा लेकर आ जाता है तो उसको एक ही डब्बे में डाल के सीधा आगे बढ़ा दो। ये SDH के अंदर स्टेप बाय स्टेप जो है मल्टी स्टेप बाय स्टेप जो है हायरार्की बनती है। हर स्टेज लेवल का डेटा रेट डिफाइन होता है कि भाई कितने भी लेवल का डेटा आ जाए तुमने इस कंटेनर में रख देना है, इस लेवल का आ जाए इसको इस कंटेनर में रखना है, इस लेवल का आ जाए इसको इस कंटेनर में रख देना है। इस बात को थोड़ा सा मैं यहाँ पे क्लियर कर दूँ। देखो एक डेटा आया सी वन टू लेवल का। सी वन टू लेवल कौन सा था? टू मेगाबिट्स पर सेकेंड वाला डेटा, सही है ना, ये आ गया। सी वन टू लेवल वाला जब डेटा आया तो इसके साथ देखो पाथ ओवरहेड लगा, तो ये बन गया वी सी वन टू, सही है। वी सी वन टू के साथ जो है जब थोड़ा सा आगे बढ़ा तो इसके साथ पॉइंटर का डेटा लग गया, तो ये बन गया ट्रिब्यूटरी यूनिट वन टू, सही है। अब इस जैसे तीन मिल गए आपस में, इस जैसे तीन मिल गए बन, तो ये ट्रिब्यूटरी यूनिट के तीन मिल गए आपस में, तो इन्होंने बनाया टग टू। ये ये पूरा क्या बन गया, ये tug group, tributary unit group two, यानी ट्रिब्यूटरी यूनिट थे ना ये, तो ट्रिब्यूटरी यूनिट ग्रुप टू बन गया ये। इस जैसे सात मिले, seven, one two three four five six seven, इस जैसे सात और मिले, इन्होंने पूरा मिलके बना दिया, क्या बन गया ये, ट्रिब्यूटरी यूनिट ग्रुप थ्री बना दिया ये पूरा, सही है। ये ट्रिब्यूटरी यूनिट ग्रुप थ्री जो बना, इस जैसे तीन और मिले, वन टू और थ्री, इन्होंने पूरा मिलके बना दिया V C four level. V C four level के साथ एक पाथ ओवर हेड बन गया, पाथ ओवर हेड एक और लग गया इसकी इंफॉर्मेशन कंट्रोल करने के लिए, तो इसने बना दिया वी सी, ये सॉरी ट्रिब्यूटरी यूनिट थ्री जो बना था ना, तीन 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 ट्रिब्यूटरी यूनिट थ्री मिले बने थे, इन्होंने पूरा एक कंटेनर फोर लेवल का एक पूरा डेटा रेट रेडी कर दिया कि भाई ये इतना बड़ा डेटा रेट है, ये कंटेनर फोर के अंदर आ सकता है।
इसके अंदर आ सकता है, सही है। जब इसके अंदर आ सकता है तो SDH की रिक्वायरमेंट होती है कि भाई जब इतना लेवल का डेटा आपके पास आ जाए तो इसका पाथ ओवरहेड एक और लगा दो, तो ये पूरा Virtual container, पूरा एक पूरा एक कंटेनर बन गया। अब SDH सिस्टम को इससे सरोकार नहीं है इसके अंदर कितने ट्रिब्यूटरी यूनिट ग्रुप वन है, कितने टू हैं, कितने थ्री हैं, कौन कौन से हैं। उसने देखा हाँ भाई पूरा एक VC फोर लेवल का पूरा एक कंटेनर, Virtual container तैयार हो गया। इसने इसके साथ पॉइंटर लगाया और ऊपर सेक्शन ओवरहेड लगाया, पूरा एस टी एम वन का फ्रेम लगा के इसने आगे ट्रांसमिट कर दिया, सही। तो ये हमने बात कही इस इस पट्टी की। हमने देखा यहाँ पे सी वन टू लेवल का सिग्नल आया था, उसके साथ एक पॉइंटर लगा था, वो सॉरी पाथ ओवरहेड लगा था, वो वी सी वन टू बन गया था। उसके साथ जो है पॉइंटर लगा था वो ट्रिब्यूटरी यूनिट वन टू बन गया था। उस जैसे तीन मिलके उन्होंने ट्रिब्यूटरी यूनिट ग्रुप टू बनाया था, उस जैसे सात मिलके उन्होंने ट्रिब्यूटरी यूनिट जो है ट्रिब्यूटरी यूनिट ग्रुप थ्री बनाया था, उस जैसे मज़ीद तीन मिल गए थे, उन्होंने कंटेनर फोर लेवल का डेटा बना दिया था, वन थर्टी नाइन का डेटा बना दिया था, सही है। जब वन थर्टी नाइन मेगाबिट्स का पर सेकंड का डेटा उन्होंने बना के आगे ट्रांसमिट किया तो उन्होंने तो SDH ने क्या किया, हाँ भाई SDH को अब SDH को इससे सरोकार नहीं, ये वन थर्टी नाइन का डेटा डायरेक्ट आ रहा है या नीचे स्टेप बाय स्टेप मल्टीप्लेक्स होके आ रहा है। तो उसके बाद बस सी फोर लेवल का डेटा आया, उसने उसने उसके साथ क्या किया, एक पाथ ओवरहेड और लगाया तो ये वी सी फोर बन गया। जब भी पाथ ओवरहेड लगेगा तो सी जो कंटेनर जो है वी सी बन जाता है, Virtual container बन जाता है, सही है। अब पाथ ओवरहेड लग गया, अब इसके साथ जो है इन्होंने आगे जो है ग्रुप बनाया, उसके साथ मज़ीद regenerative section overhead, section overhead लगा बना के इसने एस टी एम फ्रेम बना के इसने निकाल दिया। इस तरह एक SDH फ्रेम का पूरी तैयारी होती है। आप किस कोई भी डेटा रेट इसके अंदर दे सकते हैं। उम्मीद है ये बात आपको समझ में आ गई होगी। अगर नहीं समझ में आए तो भाई इस हिस्से को दोबारा सुन लो ताकि आपको समझ में आ जाए कि पाथ ओवरहेड के अंदर मुख्तलिफ डेटा रेट आके आपस में किस तरह कंबाइन होते हैं, सही। अब देखो, अब ये ये सारा सिस्टम कहलाता है SDH सिग्नल की मैपिंग। पहले सबसे पहले कंटेनर होते हैं। कंटेनर मुख्तलिफ साइज़ के हो सकते हैं, सी वन टू लेवल का भी हो, हो सकता है, सी थ्री लेवल टू का भी हो सकता है, C one two C one one level का भी हो सकता है, सी वन टू लेवल का हो सकता है, सी टू लेवल का, सी थ्री लेवल का, सी फोर लेवल का। हर कंटेनर का बनने का तरीक़ेकार मुख्तलिफ है। और ये जो पिक्चर इस वक्त आपके सामने मौजूद है, इसके अंदर हमने सी वन टू लेवल का पूरा तरीक़ेकार डिफ़ाइन किया था, सही। अब इस तरीक़ेकार को देखते हुए ये जो सी वन टू लेवल का तरीक़ेकार है, आपको यकीनन आप समझ में आ गया होगा कि अगर two M B C two level का कंटेनर आ जाए, डेटा आ जाए, तो देखो वो डायरेक्ट इस तरह बन जाएगा। सी थ्री लेवल का आ जाए तो डायरेक्ट इस तरह बन जाएगा। सी फोर लेवल का आ जाए वो डायरेक्ट इतना ज़्यादा डेटा रेट होगा, वो बोलेगा हाँ भाई तुमने तो डायरेक्ट मेरी पूरी कैपेसिटी भर दी है, तुम डायरेक्ट सामान एयरपोर्ट पर लेकर आ जाओ, मैं तुम्हारा डायरेक्ट कंटेनर उठा के जहाज़ में रख के भेज दूँगा, सही है। और अगर छोटे उससे सी थ्री लेवल का है, ये इन्होंने इन्होंने इतनी कैपेसिटी कर दी है कि भाई ये सिर्फ मलीर ब्रांच या लाहौर ब्रांच, सॉरी मलीर ब्रांच या लांडी ब्रांच टोटल इतनी कैपेसिटी होती है, डायरेक्ट हेड ऑफिस लेकर आ जाओ, हम आगे भेज देंगे, सही है। अब ये छोटी कैपेसिटीज़ हैं, इसमें मुख्तलिफ लोगों की कैपेसिटी, इनकी इतनी ज़्यादा कैपेसिटी नहीं थी, इनके छोटे छोटे डब्बे मिला के एक बड़ा डब्बा बनाया, फिर और बड़ा डब्बा बना के उसको हमने डायरेक्ट एयरपोर्ट पर भेज दिया।
तो ये सारी इसमें एनालॉगी कहलाती है, कंटेनर बाय कंटेनर चलता है SDH का सिस्टम। तो जनाब सबसे पहले कहलाता है कंटेनर, उसके बाद जो है Virtual container बनते हैं क्योंकि उसमें पाथ ओवरहेड का इजाफा कर दिया जाता है। जब पाथ ओवरहेड के बाद इसके अंदर पॉइंटर लगते हैं तो इसका ये बन जाते हैं ट्रिब्यूटरी यूनिट। जब ट्रिब्यूटरी यूनिट को आपस में मिलाया जाता है, ट्रिब्यूटरी यूनिट ग्रुप बनाए जाते हैं। उसके बाद section overhead, minimum section overhead बना बना के पूरा SDH का फ्रेम बना दिया जाता है, सही। अच्छा, अब जो SDH का फ्रेम जो होता है उसका बेसिक डेटा रेट होता है one double five point five four megabits per second का, सही। ये बेसिक डेटा रेट है एक SDH वन के फ्रेम का, सही। लेकिन इसके बाद खाली यही होता है या इसके आगे भी स्टेप्स होते हैं? इसके बाद STM-1 का STM-4 होता है, STM-16 होता है, STM-64 होते हैं। ये मुख्तलिफ डेटा रेट होते हैं। अब देखें हर डेटा रेट जो हायर डेटा रेट ने पिछले वाले डेटा रेट का एग्जैक्ट मल्टीपल है। मिसाल के तौर पे STM-1 जो है one double five point five four megabit per second है, इसके बाद अगला है STM-4, तो आपने one double five point five four को मल्टीप्लाई किया फोर के साथ तो सिक्स टू टू हो गया, फिर फोर के साथ मल्टीप्लाई किया तो two point five gigabits per second हो गया, फिर फोर के साथ मल्टीप्लाई किया आपने ten gigabits gigabits per second हो गया। तो ये हायरार्किकल डेटा है ये। तो अब आपको बात समझ में आ गई होगी कि synchronous digital hierarchy की पूरी डेफिनेशन यकीनन आपके बात जहन में बैठ गई होगी यहाँ तक। ये डेटा रेट आप लोग लाजमी याद रख लीजिएगा। STM-1 का डेटा रेट कितना होता है, फोर का कितना होता है, सिक्सटीन का कितना होता है, क्योंकि ऑब्जेक्टिव के अंदर या जॉब के क्वेश्चन हो उसमें ये चीज़ें पूछी जा सकती हैं। यहाँ तक बात आपको समझ में आ गई कि भाई पेलोड को किस तरह अकोमोडेट किया जाता है। अब हम बात करेंगे इस एरिया की। ये ओवरहेड जो होते हैं ना, ये ओवरहेड लगते हैं तो क्यों लगते हैं और इनके क्या क्या काम होते हैं और ये किस तरह और ये इनके काम किस तरह डिवाइड होते हैं। इनके कामों को डिवाइड करने के लिए ना, तो आपको मैं एक बात समझाता हूँ। पाथ वो पेलोड वाली बात ख़त्म हो गई यहाँ तक, सही है। अब हम सारी बात हमारी होगी, मूव करेंगे हम लोग ओवरहेड की साइड पे। देखो ओवरहेड की बेसिक डेफिनेशन ये है कि ओवरहेड का बेसिक काम क्या होता है कि यार ये कंट्रोल करते हैं, अलार्म देते हैं और डेस्टिनेशन बताते हैं और कहाँ से स्टार्ट हुआ ये बताते हैं, यानी ये सारे कंट्रोल और मैनेजमेंट के फंक्शन ये लोग कर रहे होते हैं, सही है। SDH के अंदर जो ओवरहेड होते हैं ये मुख्तलिफ सेक्शंस में डिवाइड होते हैं। देखो पाथ ओवरहेड अलहदा था, उसके बाद सेक्शन ओवरहेड अलहदा था। सेक्शन ओवरहेड के अंदर रीजनरेटर रीजनरेटर सेक्शन ओवरहेड अलहदा था, मल्टीप्लेक्स सेक्शन ओवरहेड अलहदा था और ऑक्सिलरी यूनिट पॉइंटर अलहदा था। यानी चार हिस्से टोटल। अगर आप पीछे वीडियो में आके देख, पिछली स्लाइड में आके देखें कि ये देखें, ये पाथ ओवरहेड का एरिया है, RSOH का एरिया है, MSOH का एरिया है और ये ऑक्सिलरी यूनिट पॉइंट है यानी AUPTR का एरिया है ये।
तो भाई ये कहाँ कहाँ इस्तेमाल होते हैं, इसको समझने के लिए आपको थोड़ी सी कहानी मैं बताता हूँ। देखो आपको पता है, आपको अगर नेटवर्क का बैकग्राउंड हो तो आपको पता होगा कि यार जो कंप्यूटर नेटवर्क के अंदर जो है आपके पास राउटर भी होते हैं, स्विच भी होते हैं, हब भी होते हैं, सर्वर भी होते हैं। तो भाई क्या कोई कंप्यूटर नेटवर्क बनाने के लिए सारे एलिमेंट डालने ज़रूरी हैं या किसी को आप रिमूव भी कर सकते हो? तो भाई इसका जवाब ये ये डिपेंड करता है आपकी रिक्वायरमेंट के ऊपर। आपकी रिक्वायरमेंट क्या है, उसमें राउटर लगाना ही नहीं लगाना, स्विच लगाना ही नहीं लगाना, हब लगाना ही नहीं लगाना, सही है। तो लेकिन जो मुख्तलिफ एलिमेंट होते हैं उनके मुख्तलिफ काम होते हैं। अगर आपने ओ एस I layer वाली मेरी वीडियो देखी होगी, उसमें मैंने आपको एक बात बताई थी कि जो फिजिकल लेयर है उसका काम क्या होता है कि हाँ भाई एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट तक डेटा डिलीवर हो गया, ओके जान छूट गई, सॉरी डेटा लिंक लेयर का, सही। उसके ऊपर जो है क्या नाम है नेटवर्क लेयर है, उसका काम क्या होता है, हाँ भाई एक पैकेट एक जगह से दूसरी जगह पहुँच गया, काम ख़त्म हो गया। उसके ऊपर जो लेयर थी ट्रांसपोर्टर ट्रांसपोर्ट लेयर, उसका काम क्या था कि पूरा मैसेज एक जगह से दूसरी जगह पहुंच गया कि नहीं पहुंचा, फिर उसका काम ख़त्म। यानी हर एक का अलग अलग काम डिफाइन होता है, हर लेयर का, हर स्टेज का। अब SDH के अंदर क्या है, SDH के अंदर भी मुख्तलिफ इक्विपमेंट होते हैं। देखो पहला होता है रीजनरेटर। रीजनरेटर का हर पहले हम क्या करते हैं, हम चारों इक्विपमेंट के काम हम ज़रा काम समझते हैं, फिर हम बात करेंगे कि इन इनको कंट्रोल करने के लिए इनके ओवरहेड किस तरह काम कर रहे होते हैं। रीजनरेटर का काम क्या होता है, रीजनरेटर के अंदर अगर सिग्नल अटेन्यूएट हो चुका होगा, मिसाल के तौर पे आपने यहाँ से लेकर लाहौर के अंदर एसडी से ट्रांसमिट की, रास्ते में कोई ज़्यादा लॉन्ग डिस्टेंस आ गया, वहाँ पे सिग्नल अटेन्यूएट हुआ, कोई लॉस हुआ, तो ये रीजनरेटर क्या करेगा, सिग्नल को रीजनरेट करके आगे निकालेगा, बस का सिर्फ इतना काम है, सही है। टर्मिनल मल्टीप्लेक्सर या पार्ट टर्मिनल एलिमेंट का इसका क्या काम है, इसका काम यह है कि भाई एस टी एम का फ्रेम बनाना है इसने। एस टी एम का फ्रेम बनाने के लिए ये क्या करेगा, ये मुख्तलिफ लेवल के डेटा रेट को इनपुट लेगा और एक S T M standard level one double five megabits का आउट करेगा। तो देखो यहाँ पे इसके ऊपर मुख्तलिफ लेवल आ रहे हैं, यहाँ पे टू एम बी भी आ सकता है, यहाँ पे वन पॉइंट फाइव एम बी भी आ सकते हैं, यहाँ पे सिक्स एम बी भी आ सकते हैं, यहाँ पे thirty four M B, forty M B, one thirty nine M B, ये सारे के सारे डेटा रेट यहाँ पे आ सकते हैं। लेकिन आउटपुट क्या निकलेगी इसके अंदर, एक एस टी एम वन का फ्रेम निकलेगा। ये टर्मिनल मल्टीप्लेक्सर का काम है ये, okay. Add and drop multiplexer क्या करता है, एड एंड ड्रॉप मल्टीप्लेक्सर ये करता है भाई कि इसकी एग्जांपल ये है कि देखो आप कराची में बैठे हो, इस साइड पे, इस साइड पे कराची है, इस साइड पे लाहौर है, बीच में एक शहर है रहीम यार खान, सही है। कराची से सारा डेटा जा रहा है लाहौर, टर्मिनल मल्टीप्लेक्सर एक सिस्टम बीच में लगा दिया जाता है। ये क्या कर सकता है, ये ये कर सकता है भाई यहाँ से टू एम बी भी ले सकता है, थर्टी फोर भी ले सकता है, वन फोर्टी भी ले सकता है, सिक्स एम बी भी ले सकता है, उसको जो है यहाँ पे यहाँ पे भी ट्रैवल करवा सकता है, इसको यहाँ पे भी भेज सकता है। यानी ये बीच का एक स्टेशन बन गया है ये, जहाँ पे आप ऐड एंड ड्रॉप कर सकते हो, सही है। आप टू एम बी का लेवल, टू एम बी का सिग्नल भी ऐड एंड ड्रॉप कर सकते हो, थर्टी फोर एम बी का भी कर सकते हो, सिक्सटी फोर का भी कर सकते हो। तो ये जो ये जो एड एंड ड्रॉप मल्टीप्लेक्सर है ये ज़्यादातर जो है रिंग टोपोलॉजीज़ के अंदर इस्तेमाल होता है। इसका कॉन्सेप्ट कि भाई एक रिंग बना हुआ है, पूरा डेटा सर्कुलेट कर रहा है, किसी भी पॉइंट पे कोई डेटा निकालना हो या डालना हो वहाँ पे आप एड एंड ड्रॉप मल्टीप्लेक्सर लगा दो, अपना मर्जी डेटा निकाल के डाल सकते हो। सही है ना, ये काम इसका हो गया। अब है digital cross connect. Digital cross connect की एग्जांपल अगर मैं आपको सादे से अल्फाज में समझाना चाहूँ तो वो ये जैसे just like a router. Router तो खैर राउट डिफाइन करता है, इंटेलिजेंट डिवाइस है, ये इंटेलिजेंट डिवाइस नहीं होता इसमें, यानी बस आप ये समझ लो कि इसका फंक्शन तकरीबन उस जैसा ही है कि इसमें आप जो है टू एम बी का राउट डिफाइन करते हो कि टू एम बी जो है किस एस टी एम फ्रेम के थ्रू जाएगा, किस टग में, किस टग टू में जाएगा, किस टग थ्री में जाएगा, जो सारे टग टू टग थ्री बने थे, ट्रिब्यूटरी यूनिट ग्रुप जो बने हुए थे किस में जाएगा, सही है। और मतलब कि हर एक डेटा रेट का राउट डिफाइन करते हुए जो स्विचिंग करवाओगे आप वो डिजिटल क्रॉस कनेक्ट पे आप करवाओगे, सही। ये चार टाइप के एलिमेंट हैं जो कि SDH नेटवर्क में इस्तेमाल होते हैं। यहाँ से स्टार्ट हुआ SDH नेटवर्क, यहाँ पे आके ख़त्म हुआ। तो साइडों पे जो लगे तो वो क्या था, टर्मिनल मल्टीप्लेक्सर था जो मैंने आपको बताया था, सही है। बीच में देखो रीजनरेटर, रीजनरेटर भी लगा हुआ है कि अगर डिस्टेंस लंबा हो जाए तो रीजनरेटर भी लगा हुआ है। तो और बीच में मिसाल के तौर पर ये कराची है, ये लाहौर है, ये बीच में रहीम यार खान है। कराची से रहीम यार खान का डिस्टेंस इतना ज़्यादा है कि भाई बीच में एक रीजनरेटर इनको लगाना पड़ गया, सही है। यहाँ से डेटा आया, यहाँ गया, यहाँ पे क्रॉस कनेक्ट भी हुआ, यहाँ पे पहुँच गया। अब देखो कहानी क्या हुई, जो स्टार्ट से लेके डेस्टिनेशन तक है इसको हम कहते हैं, इस पूरे रास्ते को हम कहते हैं ये पाथ है। ये स्टार्ट से लेके एंड पॉइंट तक ये पूरा सेक्शन क्या कहलाता है, ये ये पाथ का सेक्शन कहलाता है ये, सही है। अच्छा, दूसरी चीज़, किसी भी मल्टीप्लेक्सर से रीजनरेटर के दरमियान में या रीजनरेटर से किसी दूसरे मल्टीप्लेक्सर या क्रॉस कनेक्ट के दरमियान में जो डिस्टेंस कहलाता है ये कहलाता है रीजनरेटर सेक्शन, सही। तीसरी चीज़, एक मल्टीप्लेक्सर से दूसरे मल्टीप्लेक्सर या एक मल्टीप्लेक्सर से क्रॉस कनेक्ट के दरमियान जो डिस्टेंस कहलाता है ये मल्टीप्लेक्स सेक्शन कहलाता है। यानी तीन टाइप के सेक्शन है, पाथ का सेक्शन है, मल्टीप्लेक्स सेक्शन है और रीजनरेटर सेक्शन है। अब ज़रूरी नहीं है कि आपको रीजनरेटर लाजमी लगाना है, ज़रूरी नहीं है कि आपने क्रॉस कनेक्ट लाजमी लगाना है। यहाँ पे आपको चारों लगा के बता दिए गए हैं कि अगर रीजनरेटर लगा हुआ होगा और मल्टीप्लेक्स भी लगा होगा, डिजिटल क्रॉस कनेक्ट भी लगा होगा, तो रीजनरेटर से किसी दूसरे डिवाइस के दरमियान जो डिफरेंस जो सेक्शन कहलाता है वो रीजनरेटर सेक्शन कहलाता है। मल्टीप्लेक्सर से दूसरे मल्टीप्लेक्सर के दरमियान जो सेक्शन कहलाता है वो मल्टीप्लेक्स सेक्शन कहलाता है। स्टार्ट पॉइंट से एंड पॉइंट तक का जितना सेक्शन कहलाता है वो वो पूरा पाथ का सेक्शन कहलाता है, सही है। यहाँ पे आपको सिर्फ सेक्शन बता दिए गए हैं, अब ज़रूरी नहीं किसी नेटवर्क एलिमेंट में ये सारे के सारे शामिल हों।
देखो यहाँ पे लेट सपोज एक नेटवर्क बनाया गया, इन्होंने सारी एड एंड ड्रॉप मल्टीप्लेक्सर लगा दिए। इन्होंने यहाँ पे टर्मिनल मल्टीप्लेक्सर देखो एक एंड पे यहाँ पे लगा दिया, सही, एक, एक, एक टर्मिनल मल्टीप्लेक्सर यहाँ पे लगा दिया, यहाँ पे लगा दिया, यहाँ पे टर्मिनल मल्टीप्लेक्सर नहीं लगा, यहाँ पे डायरेक्ट डिजिटल क्रॉस कनेक्ट दिया। अपने अपनी रिक्वायरमेंट है, सही है ना। देखो टर्मिनल मल्टीप्लेक्सर क्या करता है, टर्मिनल मल्टीप्लेक्सर मैंने आपको काम ये बताया था, टर्मिनल मल्टीप्लेक्सर ये करता है मुख्तलिफ लेवल के सिग्नल्स को इन लेता है टू एम बी से लेकर वन फोर्टी एम बी तक, और उनका एक एस टी एम वन का लेवल फ्रेम बनाता है, एड एंड ड्रॉप पे डाल देता है। एड एंड ड्रॉप मल्टीप्लेक्सर क्या करता है, ये सिग्नल को लेता है, आगे ट्रैवल करवा देता है, अगले से आगे साइड से कोई सिग्नल आएगा उसको ड्रॉप करवा लेगा, ऐड करवा लेगा, इस तरह ये सारा काम कर रहे हैं, सही है। अब हम ये हमने S D H network element पढ़ लिए। पहले मैंने आपको पेलोड के बारे में डिफाइन किया था, अब S D H network element पढ़ने के बाद मैं आपके अब ओवरहेड को डिफाइन करूंगा। ओवरहेड होते क्या हैं जनाब? ओवरहेड हमने देखे थे, ओवरहेड होते हैं बेसिकली दो टाइप के, एक पाथ ओवरहेड और एक सेक्शन ओवरहेड, सही है। पाथ ओवरहेड क्या था, हर कंटेनर के साथ साथ पाथ ओवरहेड लगता जा रहा था। मैं आपको दिखाता हूँ, देखो ये कंटेनर आया था, इसके साथ पाथ ओवरहेड लग गया था, इसको Virtual container बना दिया था। ये बड़ा कंटेनर आया था, इसके साथ ही पाथ ओवरहेड लगा के इसको, ये ये पाथ ओवरहेड लगा के इसको Virtual container बनाया था। यहाँ से ट्रिब्यूटरी यूनिट ग्रुप का थ्री आया था, इसके अंदर जो है बेशक अपने अपने छोटे छोटे कंटेनर हैं, हर कंटेनर के साथ अपना पाथ ओवरहेड लगाया हुआ है, लेकिन जब एक मखसूस डेटा लेवल पहुंच गया वन थर्टी नाइन का, तो इन्होंने कहा हाँ भाई ये कंटेनर का साइज़ हो गया और हमारा तरीक़ेकार ये कि जब हम कंटेनर का साइज़ आता है तो हम एक इसका पाथ ओवरहेड लगाते हैं, तो इन्होंने इसका एक, इसका भी एक Virtual container बना दिया, सही है। अब पाथ ओवरहेड जो सबके साथ लग रहा है ये कर क्या रहा है, ये पाथ ओवरहेड लग रहा है ना, इस, ये इसका काम क्या है, ये मॉनिटरिंग एंड अलार्म इंफॉर्मेशन को डील करता है। ये path overhead size varies with container, मुख्तलिफ साइज़ के कंटेनर के लिए मुख्तलिफ पाथ ओवरहेड का साइज़ होता है, और ये ट्रैवल करता है कंटेनर के साथ साथ ओवर द पाथ, यानी ये स्टार्ट में से लगता है और एंड तक जाता है। जो मैंने पूरा पाथ डिफाइन किया था ना, एक टर्मिनल मल्टीप्लेक्सर स्टार्ट से लेके अदर एंड तक ये पूरा पाथ का सेक्शन है, तो ये पाथ ओवरहेड पूरा स्टार्ट से लगता है और एंड तक जाता है हर कंटेनर के साथ साथ। बात समझ में आ गई यहाँ तक? तो पाथ ओवरहेड अगर कंटेनर के साथ लगता है तो ये बना देता है इसको Virtual container, और Virtual container हर मुख्तलिफ टाइप के बनते हैं, फिर वन वन के बनता है, वन टू, ये सारी चीज़ें आप देख सकते हो। पाथ ओवरहेड के अंदर फला फला बाइट मौजूद होती हैं, हर बाइट का अलग अलग फंक्शन है, और यहाँ पे फिलहाल मैं बाइट के फंक्शन को डिटेल डिस्कस नहीं कर रहा भाई, ये बहुत बड़ी फील्ड है ये। अब बात करते हैं हम सेक्शन ओवरहेड। सेक्शन ओवरहेड जो होते हैं, देखो इसका ओवरहेड का बेसिकली काम क्या है, मैनेजमेंट करना, कंट्रोल करना, अलार्म इंफॉर्मेशन। SDH नेटवर्क के अंदर सेक्शन ओवरहेड जो है ना मुख्तलिफ सेक्शन में डिवाइड कर दिए जाते हैं। देखो रीजनरेटर सेक्शन ओवरहेड क्या करता है, तो ये रीजनरेटर सेक्शन को देखता है। हमने पहले रीजनरेटर सेक्शन अभी देखा था लास्ट वीडियो के लास्ट स्लाइड के अंदर कि भाई रीजनरेटर से किसी मल्टीप्लेक्स डिवाइस के दरमियान जो सेक्शन होता है वो रीजनरेटर सेक्शन कहलाता है, सही है।
और मल्टीप्लेक्स सेक्शन क्या, मल्टीप्लेक्स सेक्शन ओवरहेड क्या करता है ये ये मल्टीप्लेक्स सेक्शन को देखता है। मल्टीप्लेक्स सेक्शन क्या आता है, किसी भी एक मल्टीप्लेक्सर से दूसरे मल्टीप्लेक्सर के दरमियान का जो डिस्टेंस है वो मल्टीप्लेक्स सेक्शन कहलाता है। उसके दरमियान जो लेन देन होती है वो कौन देखता है, उसको मल्टीप्लेक्स सेक्शन ओवरहेड देखता है। सही है, दो हो गए। तीसरा है auxiliary unit pointer. Auxiliary unit pointer क्या करता है, ये हर कंटेनर में मौजूद डेटा के स्टार्टिंग पॉइंट को बताता है। Its function become important in case of asynchronous case. समझ लो कि चलो अभी इस लेवल पे ये समझ लो कि ये हर कंटेनर के अंदर डेटा कहाँ से स्टार्ट हो रहा है, कहाँ पे ख़त्म हो रहा है, ये बताना किससे काम है, ऑक्सिलरी यूनिट पॉइंटर का काम है। सही है, तीनों ये पूरा SDH का फ्रेम है। उम्मीद अब सारी बातें सही में आ गई होंगी। पहले हमने बताया कि भाई पेलोड किस तरह बना, पेलोड बनने के बाद जो है पाथ ओवरहेड सबके साथ लगता है, ये ये क्या क्या काम कर रहा होता है। उसके बाद जो है regenerate section overhead, regenerator section को देख रहा होता है, multiplex section overhead multiplex section को देख रहा होता है ये। और ये ऑक्सिलरी यूनिट पॉइंटर जो है हर कंटेनर मौजूद, पूरा कंटेनर, हर हर Virtual container मौजूद डेटा कहाँ से स्टार्ट हो रहा है, कहाँ पे फिनिश हो रहा है, वो ये बताता है। सही है ना। ये हम लोग यहाँ तक पहुँच गए थे। ये देखें रीजनरेटर सेक्शन ओवरहेड नीचे वाला है और सॉरी रीजनरेटर सेक्शन ओवरहेड ऊपर वाला है, मल्टीप्लेक्स सेक्शन ओवरहेड नीचे वाला है। इनकी अपनी अपनी बाइट्स हैं, इनके अपने अपने काम हैं कि फ्रेम अलाइनमेंट को भी देखते हैं, quality monitoring and parity bytes को भी चेक करते हैं, क्यूईसी नेटवर्क मैनेजमेंट को भी देखते हैं, वॉइस कनेक्शन को भी देखते हैं। मिसाल के तौर पे एक SDH सिस्टम यहाँ लगा हुआ है, एक SDH सिस्टम लाहौर में लगा हुआ है, तो दोनों के दरमियान वॉइस चैनल अगर आप बनाना चाहें, दोनों फ़ोन पे बात करना चाहें, कोई मेंटेनेंस के सिलसिले में वो उस पर इस्टेब्लिश किया जा सकता है। एफ वन मेंटेनेंस वाली बाइट्स हैं, जे ओ जो है अपना ट्रेस आइडेंटिफायर हैं, के वन के टू की अलग कहानी है, वो प्रोटेक्शन स्विचिंग वाला को देखते हैं ये लोग। एस वन जो क्लॉक क्वालिटी इंडिकेटर इंडिकेटर होता है, क्लॉक सिंक्रोनाइज है नहीं है, इस टाइप की चीज़ें। यानी हर बाइट का अलग अलग फंक्शन है, कुछ बाइट रिजर्व हैं। अब आ जाओ SDH की क्वालिटीज़, वो प्रॉपर्टीज़ के ऊपर, जो कि सबसे अहम हिस्सा है। अब सारी बातें हमने कर ली ना, अब आपको ये सारी बातें समझ में आ जाएंगी। देखो SDH जो है उसकी क्या क्या प्रॉपर्टीज़ हैं। पावरफुल मैनेजमेंट इसके अंदर होती है, क्यों होती है? तो आपने देखा कि हर कंटेनर लेवल पे भाई आपके पास पॉइंटर भी लग रहा है, हर कंटेनर लेवल पे पाथ ओवरहेड भी लग रहा है। तो भाई जब इतने सारे ओवरहेड आप साथ साथ लगाते रहोगे तो इसका मतलब क्या है कि आप उसको बेसिक रूट लेवल से कंट्रोल करते हुए लेकर आ रहे हो। तो हर लेवल पे जब कंट्रोल करते हुए लेके आओगे तो यानी आपकी मैनेजमेंट अच्छी हो गई है। अब हर चीज़ को आप मैनेजमेंट करोगे, आपने हर कंटेनर के अंदर अपना जासूस छोड़ा हुआ है, हर कंटेनर के अंदर अपने ओवरहेड छोड़े हुए हैं जो डायरेक्ट आपको कंट्रोल करके आपको मेन साइड पे सिग्नल भेज रहे हैं, हाँ भाई ये वाला कंटेनर सही चल रहा है, ये वाला सही चल रहा है। तो पूरी पावरफुल मैनेजमेंट हो गई, पूरी फ्रेम की मैनेजमेंट आपके हाथ में आसानी से हो गई है। स्टैंडर्ड ऑप्टिकल इंटरफेसेस हैं, जो आगे STM-1 level का इंटरफेस है, STM-4 का लेवल का इंटरफेस है, STM-16 का इंटरफेस है, STM-64 का इंटरफेस है, ये सारे इंटरफेस जो हैं ITUT के डिफाइंड इंटरफेस हैं, स्टैंडर्ड डिफाइंड इंटरफेस हैं। इनका फ़ायदा ये होता है कि मुख्तलिफ कंपनी जो मुख्तलिफ डिवाइसेस बनाती हैं, लेकिन जब सब एक ही इंटरफेस को फॉलो करेंगी ना, तो एक डिवाइस का सिग्नल दूसरा डिवाइस एक्सेप्ट करेगी, दूसरे डिवाइस का सिग्नल ये डिवाइस एक्सेप्ट करेगी, तो इस तरह हमें वेंडर स्पेसिफिक नहीं होना पड़ेगा। स्टैंडर्ड डिजिटल फॉर्मेट है, हर फ्रेम का डिजिटल स्टैंडर्ड फॉर्मेट है कि हाँ भाई इस लेवल पे इतना डेटा रेट होगा, इस लेवल पे इतना डेटा रेट होगा, पूरा एक स्टैंडर्ड मेथड डिफाइंड है इसके अंदर। वेंडर इंडिपेंडेंट है भाई, जब सब चीज़ें स्टैंडर्ड डिफाइंड है, सब चीज़ें कंट्रोल्ड है, तो वेंडर की आप डिपेंडेंट नहीं हो। आप एक जगह पे हवावे का इक्विपमेंट लगाओ, एक जगह पे अल्काटेल का लगा लो। सिंक्रोनस डिजिटल स्ट्रक्चर है, सिंक्रोनस मैंने आपको बता दिया, डिजिटल स्ट्रक्चर भी आपको मैं डिफाइन कर चुका हूँ। ईजी क्रॉस कनेक्शन है, तो क्रॉस कनेक्शन ये होता है कि आप किसी भी टू एम बी लेवल हो, चाहे सिक्स एम बी लेवल हो, चाहे one thirty M B level हो, उसको आप कंट्रोल कर सकते हो, कहीं पे भी ऐड कर सकते हो, कहीं पे भी ड्रॉप कर सकते हो, उसका राउट डिफाइन कर सकते हो, कहाँ पे तुमने इस रास्ते से जाना है, तुमने इस रास्ते से फॉलो नहीं करना, जब स्विचिंग होगी तो तुमने यहाँ से फ्लो करना है, तुमने यहाँ से नहीं करना। क्यों आप ईजी क्रॉस कनेक्ट क्यों है? क्योंकि आपका हर कंटेनर लेवल तक कंट्रोल मौजूद है, हर कंटेनर हर कंटेनर लेवल तक आपकी ओवरहेड बाइट मौजूद है जो उसको कंट्रोल कर रही हैं। जब कंट्रोल आपका इतना परफेक्ट है तो आप इजी क्रॉस कनेक्ट भी आप आराम से बना सकते हो। Easy and add and drop, her tributary level पर तक पॉइंटर लगा हुआ है, हर ट्रिब्यूटरी लेवल का आपको पता है कि डेटा कहाँ से स्टार्ट हो रहा है, कहाँ पे ख़त्म हो रहा है। हर ट्रिब्यूटरी लेवल पे आपके पाथ ओवरहेड है, सिग्नलिंग इन्फॉर्मेशन, कंट्रोल इन्फॉर्मेशन है, तो भाई इसको ऐड एंड ड्रॉप करना भी आपके लिए बहुत आसान है। रिलायबल है, जब इन केस ब्रेक आ जाता है तो इसमें देखो पाथ ओवरहेड हर कंटेनर के साथ मौजूद है, वो बता देता है हाँ भाई लॉस ऑफ सिग्नल हो गया है, फलां जगह फाइबर कट गया है, अलार्म जनरेट हो जाते हैं, उससे पता चला फाइबर कट गया है, तो उससे ऑटोमेटिक स्विचिंग हो जाती है। K one K two byte जो भी मैंने आपको बताया था मैनेजमेंट सेक्शन ओवरहेड के अंदर, एम एस ओ एच के अंदर, मल्टीप्लेक्स सेक्शन ओवरहेड के अंदर K one K two byte हैं जो स्विचिंग वाला काम करती हैं, तो वो स्विचिंग करवा देती हैं, तो ये रिलायबल सिस्टम है। Direct access to lower order tributaries, जो छोटी सी छोटी ट्रिब्यूटरी है 1.5 एम बी की, 2 एम बी की, उस तक एक्सेस डायरेक्ट आसान है। वजह वही है कि आपके साथ ओवरहेड आपके नीचे रूट लेवल तक आपके पास ओवरहेड मौजूद है इसके अंदर। Compatible to transport PDH signal, जो पुराने पीडीएच सिग्नल था जिसकी आउटपुट 2 एम बी थी, 34 एम बी थी या 140 एम बी थी, उसके सिग्नल को आप इसमें ईजिली अकोमोडेट कर सकते हो। Support various topologies, ring topology, bus topology, star topology, इन तमाम टोपोलॉजीज को ही सपोर्ट करता है, जबकि पीडीएच सिस्टम सिर्फ और सिर्फ पॉइंट टू पॉइंट कम्युनिकेशन के लिए इस्तेमाल होता था। It provides both electrical and optical interface, दोनों इंटरफेस प्रोवाइड करता है। Switching protection is offered by ring, switching protection इसमें मौजूद है। वही बात है K one K two byte जो है, यह सवाल आता है, ये आई थिंक जॉब लेवल पे सवाल पूछा जाता है, स्टूडेंट लेवल पे नहीं कि भाई स्विचिंग वगैरह के लिए कौन सी बाइट इस्तेमाल है, K one K two byte मौजूद है जो कि आपके स्विचिंग लेवल को कंट्रोल कर रही होती है। अच्छा, प्रोविजनिंग ऑफ सर्विसेज to preferred route. अब आप जो इसमें इजी क्रॉस कनेक्ट आपने पढ़ कर सकते हो, क्रॉस कनेक्ट आप आराम से इसको बना सकते हो। तो भाई जब क्रॉस कनेक्ट उस सूरत में बनाया जाता है, आप उसको राउट डिफाइन करते हो, तुमने यहाँ से जाना है, तुमने यहाँ से जाना है, यहाँ से ब्रेक हो गया, तुमने यहाँ से निकलना है, ये ट्रिब्यूटरी यूनिट ग्रुप टू को तुमने इस जगह पे आके ट्रिब्यूटरी यूनिट ग्रुप टू में शामिल होना है, इस जगह पे आके ट्रिब्यूटरी यूनिट ग्रुप थ्री में शामिल, यानी काफ़ी उसमें आपकी फ्लेक्सिबिलिटी है, हर हर चीज़ को आप कवर कर सकते हो। इंटरफेस एग्जिस्टिंग पीडीएच सिग्नल, जो पीडीएच के सिग्नल सबको इंटरफेस प्रोवाइड करता है, और एनएमएस फैसिलिटी इसके अंदर मौजूद है। उम्मीद है SDH की ये वीडियो आपको समझ में आ गई होगी, और अगर नहीं आई तो इसको एक मरतबा दोबारा सुन लो, क्योंकि ये बहुत ही अहम कॉन्सेप्ट है ख़ासतौर पर टेलीकॉम के स्टूडेंट के लिए। अगर वीडियो पसंद आई है तो आप academy-khi.com की वेबसाइट पर जाएँ, उस पेज को लाइक करें और अपना ईमेल एड्रेस लिख के सब्सक्राइब तो करें, ताकि इन फ्यूचर में जो भी पोस्ट अपलोड करूँ वो बाई मेल आप तक पहुँच जाए। शुक्रिया, अल्लाह हाफिज़।